राचसमन जिले की पंचाय समीती आमेट में एएओ कवरलाल रेगर को हटाने की मांग को लेकर पंचाय सहायोकर ने आमेट में विरोध प्रदर्शन किया रेगर पर गोसुन्डी के पंचाय सहायक से अबदर्ता करने की आरोप लगे हैं जिसको लेकर पंचाय सहायक संग जिलादक्षर आखेश पालिवाल के नेतरुत्व में स्टेम नीशा सहारन को ग्यापन दिया और एएओ को तकल हटाने की मांग की पंचायस सहायक संग जिलादक्षर आकेश पालीवाल के नेतरुतों में दिये ग्यापन में बताया कि 22 जुलाई को पंचायस समीती कार्याले आमेट में एएओ कवरलारेगर द्वारा गोसुंडी पंचायस सहायक गोपाल किर से अबदरता की गई उन्होंने पंचायस सहायक को दफ्टर से बाहर निकल जाने के लिए धमकाया और गोसुंडी सरपंच बहादूर सिह चोहान से भी अबदरता की ग्यापन में बताया कि एएओ के इस वहवार से कार्मी केवजन प्रतिनीदी भी परिशान है इसलिए A.A.O. कवरलार रेगर को ततकाल पच से बरखास्त किया जाए अध्यक्ष का कहना था कि पंचायस समिती द्वारा आरोपी A.A.O. के खिलाप कार्यवाई नहीं की गई तो पंचायस सहायक महासंग्र द्वारा उगरा अंदोलन किया जाएगा और पंचायस सहायक ग्राम पंचायस की कारयों का भहिशकार भी करेंगे खिलाप अनुसाशनात्मक कारवाई नहीं की जाती है तो पंचायस सहायक संगठन उगरा आंदोलन करेगा और धरना प्रत्रशन करेगा